कल का आपने देखा होगा कि कल सबसे जो प्रदूसित जगा थी दिल्ली नहीं थी रिटर नोड़ा थी लेकिन सीएक्यूम के हर आदेश की भाजपा की सरकारें धजियां उड़ा रही हैं वो मानने को तयार नहीं है केंदर सरकार बोलने को तयार नहीं है और भारती जन्ता के प्रवक्ता प्रवचन देने से बाज आने को तयार नहीं है हमने उसनमें निवेदन किया था कि दिल्ली के अंदर जो हो रहा है वो NCR में भी लागू कराईए दिल्ली में CNG की बस चल रही है दिल्ली में इलेक्ट्रिक बस चल रही है मेरे समझ में नहीं आता है केंदर में भाजपा की सरकार उत्तरप्रदेश में भाजपा की सरकार केंदर में भाजपा की सरकार हर्याडा में भाजपा की सरकार वो इलेक्ट्रिक बस क्यों नहीं खरीद पाते हैं कि या जानबूच के नहीं लाते हैं कि दोनों में से एक ही चीज हो सकता है पैसे की कमी तो केंदर सरकार के पास भी नहीं है हर्याणा सरकार के प्यास भी नहीं है उत्रप्रदेश सरकार के पास भी नहीं है हमने कहा कि दिल्ली में प्रटाकों पे प्रतिबंद दिवाली आने वाली है आज तिल नव आज तक अभी हरियाडा के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर प्रटाकों पे प्रतिबंद नहीं लगाया गए क्यों नहीं लगाया गया भई क्यों नहीं लगाया गया अभी तक भारते जन्ता पार्टी इसका जवाब क्यों नहीं देना चाहती है कि इंदर सरकार चुप क्यों है दिल्ली के अंदर 24 इंटू 7 बिजली सप्लाई हो रही है जन्नेटर सेट बंद है लेकिन आज की डेट तक पूरे इंसियार के अंदर जन् लोगों के बल बंद हो जाएंगे विजली सप्लाई क्यों नहीं है और यह एक बार की बात नहीं है हर बार चर्चा होती है और हर बार वो कान बंद करके निकल लेते हैं इस बार भी 15 दिन से इस बात के लिए हाथ जोड़ के बिंती कर रहा हूं लेकिन कान पे जूँ नहीं है भाजपा के सरकारों पर हमने कहा कि भाई जो बाहर से ट्रक्स आ रहे हैं दिल्ली के अंदर जिसका दिल्ली के अंदर कोई उपयोग नहीं है कि अंदर सरकार ने बनाया है इस्टर्नल और विश्टर्नल पुर्वी और पस्चिमी जो रोड बना है वहां से बसों को डाइवर्ट कर दो नहीं सुनने को स्यार है कि उन्हीं डाइवर्ट करना चाते हो भाई आज की तारीक में दुखी परद्विश्बन से हमें कहना चाहरा हूं भारती जनता पार्टी की सभी सरकारें दिल्ली के अंदर प्रदूसर्ण को सड़यंत्र करके बढ़ाना चाहती है चारों तरफ CEO QM की किसी भी आदेश को मानना नहीं चाहती है और उनके खिलाब कोई बोलने वाला नहीं है कोई कारवाई करने वाला नहीं है कि इंदर सरकार चुपचा बैटी वही है CEO QM सर्कुलर पर सर्कुलर जारी कर रहा है कोई कंप्लाइंस नहीं आज मैं दुबारा चिठी लिख रहा हूं कि इंदरी परियारण मंत्री जी को कि इमिडियेट तुरंत मीटिंग बुलाई जाए इन पाँचो राज्यों के परियारण मंत्रियों की और जो पिछले मीटिंग में डिसकसन हुआ था उसका कंप्लाइंस क्यों नहीं हुआ उसके लिए जिम्यदार क्यों नहीं कौन है अकारत के अंदर जो परिदूसरन की स्थिती बनी वही है कल अकबारों में छपा था रिपोर्ट देश के अंदर 52 जो जिले जो सबसे परूटेड हैं 20 जिले हरियारा के हैं भाजपा की सरकार है सबसे जो पलूटेट जगा है वो ग्रेटर नोटा है भाजपा की सरकार है और भाजपा के लोग दो लाइन का बयान जारी करते हैं और छुट्टी हो जाती है किंदर सरकार की छुट्टी हो जाती है उपी सरकार की छुट्टी हो जाती है कल मैं एक बयान देख रहा था उत्तर प्रदेश के मानने मुक्षमंत्री योगी आदित नाच जी का बोले मैंने मुबाइल में देखा वो पंजाब में पराली जल रही है यूपी से सारी बसें डीजर की घुमार है वो चारोतरप वो नहीं दिख रहा है ग्रेटर नोड़ा में सबसे ज़्यादा पलूसन हो रहा है वो नहीं दिख रहा है उस पर पट्टी बाद रखी है आपको अपने राज के अंदर दीजल धुआ उड़ाते हुए बसें गारियां घुमरेंगे नहीं दिख रहा है इट भट्टे से धुआ उड़ रहा है नहीं दिख रहा है आपको मुबाइल में दिख रहा है पंजाब क्योंकि पंजाब में आम आदमी की सरकार है साइद भाजपा की होती तो भी नहीं दिखता उस तो भी पट्टी लग जाती साइद जो पट्टी लगी उसमें क्यों पंजाब दिखता अकेली सरकार है आम आदमी पार्टी की जिसने वादा किया था पराली को कम करेंगे और पंजाब के अंदर 50% से ज़्यादा पराली कम किया है काम किया है इसलिए कम हुआ है और गली बार और भी कम करेंगे लेकिन एक बात समझना सबको जरूरी है कि ये जो प्रदूस्वन की समस्या है पूरे उत्तर भारत की समस्या है सबको सहयोग करना पड़ेगा और जो जो सरकारे हैं चाहे आम आदमी की सरकार हो चाहे कांग्रेस की सरकार हो या भाज़पा की सरकार हो सरकारें बदल जाने से प्रदुसरान की समस्या नहीं बदल रही है इसलिए सब को अपनी जिम्मेदारी निभाना पड़ेगा